पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस बायग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकोन दबाना ना भूलें। हम बात कर रहे हैं अपने जमाने के बहुत खुबसूरत अभिनेता दमदार पसनालिटी वाले कमल कपूर साहब के बारे में। कमल कपूर साहब को जन्म 22 फरिवरी सन 1920 पेशावर इलाके में हुआ। इन्होंने अपने पड़ाई लिखाई की लाहाओर के डियेवी कॉलेच से। इनके कजन ब्रदर है जाने माने अभिनेता लिजन्डरी पृत्वी राज कपूर और ये जाने माने फिल्म में कर गोल्डी बहल के ना ना लगते हैं। कमल कपूर साब ने अपने करियर की शुरुआत की बतौर हीरो चालिस और पचास की दहाई में ये कई फिल्मों में नजर आए। इनकी पहले फिल्म रही दूर चलें। लेकिन 60 और 70 के दशक तक आते आते इन्होंने विलनी भरे करदार निभाने शुरू कर दिये। गुजराती फिल्मों का ये हिसा रहे। ये ठीक कहती है। अब तुम हमारी बीवी नहीं। नेलमा हमारी बीवी है। लेकिन सारे समाज के सामने तो आपने मुझे से शादी की थी। मुझे। वो हमारी एक भूल थी। जो हमने एक छोटे आदमी की बेटी की जवानी पर तरस खा कर तुमसे शादी करे। अब हमें तुम्हारी जुरूरत नहीं। तुम ला सकती हो। लेकिन आप तो जानते हैं। आप इस दुनिया में मेरे पिता जी भी नहीं। इनके बेटे कपिल कपूर आगर जाकर डिरेक्टर बने और इनके दामाद रमेश बेहल भी जाने माने फिल्म में कर रहे। इनकी शादी हुई सुमन देवी से। इनके एक बेटे संजीव कपूर राइटर और डायलोग राइटर बने। कमल कपूर उन जाने पहचाने चहरों में से हैं। जब भी फिल्म में आते तो हर सीन में चारचान लगाते थे। चाहे वो डॉन रही किया आग या फिर नमक हलाल। 2 अगस सन 2010 मुंबई शेहर में कमल कपूर सहाब ने आखरी सांसे ली। महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री।